सनातन पर शेड़े संगराम के बीच पीए मोदी और सीएम योगी ने विरोधियों पर करारा हमला बोला पीए मोदी ने कहा है कि सनातन पर हो रोए हमले प्रायोजित हैं जिसकी पठकता विपक्ष ने मुंबई वाली मीटिंग में ही लिखती थी लेकिन इस बार लड़ाई सनातन विरोधियों से है जिसका जवाब जनता देने वाली है आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं कैसे 2024 में मुकाबला असली सनातन वर्सिज नकली हिंदू तक आ गया है there's nothing Hindu about what the BJP does there's absolutely nothing Sonia ji Rahul ji क्यो चुप है Samvidhan और Sanatan dharam तोनो के अपमान कर राम एग्वास्टिता आने वाले दिन में एक एक पाई का हिसाब देश का सनातनी हिंदू लेगा कोई सनातन को मिटाने का संकल्प ले रहा है सनातन को डेंगू मलेरिया कोरोना जैसा बता रहा है तो कोई कह रहा है सनातन धर्म सामाजिक बिमारी है ये बिमार मानसिक्ता की लोग बार बार लगातार सनातन धर्म पर हमला बोल रहे हैं और खास एजेंटे के तहर सनातन धर्म पर निशाना साथ रहे हैं लेकिन वक्त उन विरोधियों को जवाब देने का है जिनकी मानसिक्ता बीमार हो चुकी है जो सनातन की तुलना बीमारी से कर रहे हैं और इसी पर पहले सीयम योगी ने हमला बोला तो अब पीयम मोदी ने भी करारा वार किया उन्होंने अपना एक हिडल एजेंडा भी ताय कर लिया है और ये नीती रण नीती क्या है ये इंडी एलाइंस की नीती है एक गमंडिया गटबंदन की नीती है भारत की संस्कृती पर हमला करने की इंडी एलाइंस का मिर्ण है भारतियों की आस्ता पर हमला करो हो त然后 थेएंस की मिर्ण को кварти स्थ संबोधय है कि यह इस गहाइए करद की संत्राइग सब्ड नहीं है नथिए भारत का संस्कृतिक संवोधन है थे में देरी खैसको лगया है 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 कि उसको बी कि आज लोगोंने कि संकुचित यरे में लाने का क्या मुद्दा सनातन के अपमान का है मुद्दा इंडिया गडबंदन की चुपी का है और सवाल है आखिर इंडिया गडबंदन की मुंबई वाली बैठक के बाद सनातन पर सीरियल अटैक कैसे होने लगे आखिर क्यों एक के बाद एक गटबंदन साथ ही हिंदूों के विरोध में आवाज उठाने लगे क्या ये सू नियोजिक तो नहीं सनातन भारत भारती था इसको बदनाम करने का एक बहुत बड़ा शड़यंत्र यूपिये के ने नाम से रचे के गटबंदन गमंडिया गटबंदन ने मुंबई मीटिंग में एक टूल किट के मात्यम से शुरू किया है ये मुंबईया डेकलरेशन का एक गोपनिया हिस्सा है जिसके तहट भारत, भारतीता, राष्टेता, सनातन इनको अपमानित किया जा रहा है क्या ये सू नियोजिक तो नहीं जिसका आदी है ना अंत जो साश्वत है, जो समय से परे है उस सनातन के खिलाफ जहर उगलना कहा तक जायस है उस धर्म के खिलाफ सियासत कहा तक ठीक है उसे खत्म करने की साज़ेश आखिर क्यों हो रही है जो भारत का राष्ट्य धर्म है उस सोच पर अब सवाल खड़े हो रहे है और इंडिया गटबंदन से सवाल पूछे जा रहे है क्या 26 दलों की ये सोची समझी साज़िश तो नहीं Bureau Report, News 18 There's nothing Hindu about what the BJP does There's absolutely nothing Sonia Ji, Rahul Ji, क्यो चुप है Samvidhan और Sanatan Dharm दोनों के अपमान है आने वाले दिन में एक एक पाई का हिसाब देश का सनातनी हिंदू लेगा और संसत के विशेश सत्र को लेकर एजिंडा सामने आ गया है संसत के विशेश सत्र में आजादी के 75 सालों पर सम्विदान सभाव से लेकर आज तक की उपलब्धियों पर चर्चा होगी एजेंडे में चार बिलों का जिकर भी है इन चार बिलों में आडवोकेट बिल, प्रेस और रजिस्ट्रेशन और पिरियोडिकल बिल 2023 पोस्ट उसस बिल और चीफ इलेक्शन कमिशनर और अड़र इलेक्शन कमिशनर बिल शामिल है 18 सितंबर से शुरू होने जा रहे संसत के पांच दिबसे विशेश सत्र से पहले 17 सितंबर को एक सर्वदलिय बैठर बुलाई गई है और विशेश सत्र के दौरान लोग सभा और राज्य सभा में प्रशनकाल और गयर सरकारी कामकाच नहीं होगा पहले दिन 75 साल की हमारा जो सफर उस पर चर्चा होगे और उसके बाद नया संसत सत्र सुरू होने की संभावना है अभी केलर कट नहीं काया है लेकिन हमाई जो जानकारी मिल लेकि शायद नया संसत भावन में होगा तो उस संसत भावन में ये जो चार बिल है ये वहाँ पास किये जाएंगे ऐसा मुझे लग रहा है तो गणे सत उतरी है 19 सेतंबर को तो शायद 19 सेतंबर से नया संसत भावन में हम लोग जाएंगे तो कुल मिला के जैसे कि हम उमीद कर रहा थी कि ये बहुत एक ऐसा सत्र होगा जो एतियास ही होगा शायद उस तरह से नहीं हो पाए क्योंकि बहुत रहारे कि गयास लगा रहे थी कि मैवला एक्षंड बिल आ सकता है वन नेशन वज एक्षंड बिल आ सकता है पर उत तो सरकले अजनड़ में नहीं डाला पर चर्चा की जाएगी तो वहीं इस दोरान संसद्य एतिहास के काले अध्याय पर भी चर्चा होगी। पात काल के दोरान इन पार्टियों के बड़े निताओं को जेल तक भी चागया। पुपाठक के साथ अनुप गुपतान न्यूजेटी नेटवर्क दिल्ली। बीज़पी के बरश नेता शानवाज उसेन ने कहा कि जब संसद्य एतिहास के स्वर्णिम काल पर चर्चा होगी तो उस काले अध्याय पर भी बात होगी। चर्चा में जवाब तो आट जेली जेली और सपा को देना होगा। इसको तो हम कांग्रिस का ही गठवंदन कहते हैं इसमें जतने लोग हैं वो कांग्रिस के खिलाफ लड़कर ही नेता बने अब ये सब बात वो अपना छुपाएंगे तो उनके उदे का नहीं होगा लालू जी छपड़ा से जित के आए थे 77 में कांग्रिस को यह रा के आए थे राम बिलास पासवान जी आए थे ये सारी पार्टियां इमर्जन्सी की उपज हैं कही से बैठ जाते हैं लुप साथ में कितना इनको मारा पीटा था कांग्रेशियों ने मार मार के पीठ लाल कर देते थे फिर भी यह उन्हीं के साथ बैठे हुआ है आयोध्या में राम मंदिर निर्माण का काम तेजी से चल रहा है खुदाई में मिले प्राचीन मंदिर के अवशेश रखे गए हैं लेकिन एसपी का आरोप है कि मंदिर पर बीजोपी राजनीती कर रही है संभल से एसपी सांसर शफीकूर रामंदर निर्माण में खुदाई के दौरान मिली मूर्तियों पर बड़ा बयान सामने आया उन्होंने कहा आयोध्या में मस्जिद थी और हमेशा मस्जिद ही रही कि मसल्मान मंदर तोड़ कर इसकी बाददगा तोड़ कर क्यों बनाएगा और प्यों इस किन की निषानियां उसमें चोड़ेगा कि अर मजजिद बना बनाई रहा है वो तो उसकी जुशानिया वो क्यों छोड़ेगा लेकिन ये सब चीज़ मैं समझता हूँ ये सब उसकी तैयारी के लिए अलक्षन की तैयारी के लिए लोगों के हिंदू बाईयों के ज़द्बात भरकाने के लिए और उनको अपना हमदत बनाने के लिए कल को हमें वोट दे दे यूपी के सबी 80 लोग सभा सीटो पर चनाव लड़ने के लिए कॉंग्रेस तैयार है ये बायान यूपी कॉंग्रेस अध्यक्ष अजयराय का है और मेरट पहुचे प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष ने ये दावा किया कि 2024 में गटबंधन जीतेगा और बीजेपी सत्ता से बाहर होगी अध्यक्ष अजयराय जी अजयराय जी स्वागेस अपने जीजटीन पर क्या कहेंगे आज वहीं से ये बात उटी है और ये दूर तक जा रही है और जो अत्याचारी न्याई सरकार है उसको कॉंग्रेस के लोग उखाड़ कर फेके अज बीना की सभा में कहा कि गडबंधन भारत की आस्था पर चोट कर रहा है हिंदूस्तान का इंडिया का गडबंधन राष्प न आई क्रिया हो. बागेश्वर में कहा कि समाजबादी पार्टी ने साथ नहीं दिया अपना प्रत्यासी लड़ा कर हमारे प्रत्यासी गौहरा दिए अब ये निश्चे तोर्थ हमारा जो करता भी था वो हमने घोसी और उत्तवर्देश में कर दिया वाक्त एक ब्रेका है जल लॉटिंगे कुछ और खबरों के साथ पेट सफा आयूरवेदि